KiKA Lösung Friends जैसा के आप यहां इस्क्रीन पर देख रहे हैं कटाप मेरिट से अधिक नंबर हैं तो चैन क्यों नहीं जी हाँ ऐसा भी हो सकता है अगर आप यूपी में हैं तो यूपी में कुछ भी संभू है कटाप मेरिट से ज़ादा भी अंक है आपके तब भी आपका चैन नहीं होगा कोई ने कोई जंजट आपके सामने आ जाएगा और आप बाहर रह जाएंगे रात दिन भले आप कड़ी मेहनत करके पढ़ाई कर रहे हैं कुछ भी कर रहे हैं लेकिन वो कोई माइने नहीं रखता है यहाँ पर भरष्ट अचारियों और जो अन्ने गलत तरीके अपनाने वाले हैं उनकी ज़्यादा चलती है और जो बहुत ज़्यादा इमानदारी के पक्च में रहते हैं की दाल नहीं गलती यहाँ पर चलिए आपको कुछ इसी तरह की खबर आज हमें आपर दिखाने वाले हैं और इस खबर को पूरा देखिएगा बिल्कुल आप सब कुछ समझ जाएंगे रियल में क्या है देखिए सबसे पहले हमें आपको कुछ मुख्य और बिसेस बिंदू को दिखा दें कोट्र ने राज्य सरकार और पुलिस भरती बोर्ट से मांगा जब आप एकतालिस हजार पांच सो बीस सिपाही बरती में चैन से बंचीत अबरतियों ने दी परड़ाम को चुनोती से अधिक था लेकिन फिर भी उनका सेलेक्शन नहीं किया गया उनको कुछ नकुछ लंबा बहाना बता दिया गया तो चलिए देखते हैं क्या बात हुई थी इसमें और इस परिच्छा में क्या धांदली हुई थी क्या कैसे हुआ था पूरी खबर को पढ़िएगा तब ही समझ में आएगा इलहाबाद हाई कोर्ट सबसे पहले हम आपको बता दें इलहाबाद का नाम बदल करके परियाग राज कर दिया गया है लेकिन इलहाबाद हाई कोर्ट इलहाबाद बिस बीडले और इलहाबाद कॉलेज यह आपने एक सुना होगा तो चलिए आगे चलते हैं अलाबाद हाई कोट ने नागरिक पुलिस और पियसी में 41,520 सिपाही भरती के फरवरी 2019 में जारी चैन परड़ाम पर पुलिस भरती बोर्ड और परड़े सरकार से दो सबताह में यानि की 14 दिन में जब आप मांगा है इस परड़ाम को हाई कोट में चुनोती दी गई है याची गण का कहना है कि कटाफ मेरिट से अधिक अंक होने के बावजूद उनका चैन नहीं किया गया चलिए आगे देखते हैं क्या है ये पूरी ख़वर जबकि उनसे कम अंक पाने वाले अभैर्थी चैनित का लिए गए है यहादिस नयमूर्थी सुनिल कुमार ने ओबी सी एसी और एस्टी वर्ग के अभैर्थियों की ओर से दा के लिए अचिका पर दिया गया है क्योंकि ऐसा कुछ हुआ था इसमें कुछ त्रीय आरक्षण और लागू किया गया था आपकी जनकरी के लिए बता दें जिसमें सामान वर्ग को आरक्षण मिला था और सी एस्टी और अन जो पिछली जाती है थी उनको यहाँ पर मतलब वरियता नहीं दी गई थी कुछ ऐस था जिसमें इस कटाप में क्या था ये भी आप आप देख सकते हैं OBC के लिए 216.742400 अनुसूची जाती के लिए 132.994551 अंक तथा अनुसूची जन जाती के लिए 135.107 अंक बनाया गया था मतलब निर्धारित किया गया था OBC के लिए है यह HC के लिए है इसके बाद क्या ह होता यहां पर आप पूरा देखिएगा यह सबी तो मेरिट बनी थी याचीगंड के कटाफ अंकों से जादा थे उनके अवी लेखों के सत्यापन और मेटिकल परिक्षण के लिए बुलाया गया इसमें वह सफल हो गये इसके बाद सारीरिक दक्षता परिक्षा यानिकि दो याची अधिवक्ता का कहना था कि पुलिस भरती बोर्ड ने 15 दिसम्बर 2018 को एक और कटाफ मेरिट जारी की थी जिसमें मेरिट काफी नीचे आ गई थी और आगे देखिएगा क्या है यहाँ पर तो काफी लगबग खबर खाता हम हो चुकी है भाई तो आप लोग समझ चु किरपाइस वीडियो को लाइक अवस्से करें और अपने दोस्तों में सेयर करना ना भूलें जिससे कि उन्हें भी महत्तोपूर जनकारी को मिल सके और अगर आप यूपी बिहार से हैं तो यह सब हाम बात है क्योंकि परिक्षा में आपको बता दें जीरो लेबल से लेकर के ह लेवल तक जो होते हैं न सभी खाते हैं सब धानदली करते हैं हापर किसी का नाम नहीं लेने माला ठीक ना तो बस आप बकरे के चुनाए ना बली का वकरा बनना अबैर्थी बिलकुल बली का वकरा जैसे बने रहते हैं पहला नंबर तो आप एक बात को यहां पर रनुमान जल रहा सिंपल सा सोची एक अबेर्थी के तोर पर कि आप कोई भी फाम एपलाई करते हैं एवरेज में पांच सो रुपे मांग लीजिए उसका असर मतलब फाम का एपलाई जैसे आप रेलो या बाइंग का फाम भरते होंगे एस बेयो गयरा का तो आप देखते होंगे पांच सो से कम फेज नहीं होता है और उसमें लागों लोग बेर्थी जो है वो एपलाई करते हैं तो आप इसे खुद गुड़ा गड़ित कर सकते हैं अगर पांच सो के अनुसार अगर आप एक लाग फाम भी पड़ते हैं जबकि एक लाग नहीं लग बगद दफ लाग फाम पड़ते हैं अरबो खर्बो की गाड़ी कमाही से कहीं सीधा उधर करके फाम अपलाई करते हैं फिर उनकी हिम्मत नहीं होती है अधिक तर तो छोड़ देते हैं कि चलें परदर्सन करें मुकदमा करें लाटी खाएं तो ये सरकार कुल मिला के क्या करती है आप बेर्थियों से और बेरुजगारों से कमाही करती है यहाँ पर किसी सरकार की बात नहीं हो रही जो भी सरकार भारत में होती कोई भी सरकार हो यहाँ पर किसी राजनीति से सम्मंदित बात नहीं है हर सरकार ही करती है लेकिन ऐसा कब तक होगा यह आप लोग समझदार बनेंगे हम लोग समझदार बनेंगे तो भी यह खत लेकिन ऐसा होता क्यों है आपने देखा होगा सिफी कारपोरेट कंपणी सिफी कंपणी जो पहले ससी की परिक्षा कराती थी उसने अपना सर्वर दलालों को बेच दिया था इस ख़बर को आप नियूज में सर्च कर सकते हैं आप तो उसका सर्वर भी बदल दिया गया है सिफ लोग देखते भी होंगे ऐसा हो रहा है लेकिन इस सबके जिम्मेदार सरकार नहीं हम लोग हैं क्योंकि इसमें से हम लोग में से बहुत से लोग पैसे रुपयों के लालच में बहुत से मात्वपूर डेटा को लिक कर देते हैं और जिसका परड़ाम बाद में सरकार को परिक्षा हो राज जे क्या इस्टेट लेबल या फिर केंदर लेबल हर एक परिक्षा की वंडे एक्जाम की तयारी आप कर सकते हैं और मैं आपको जनकरी बता दूं मैत के लिए 100% गारंटी के साथ आप यहां से स्टेडी कर सकते हैं बाकी सब्जेक्ट भी आपको मिलेंग से तो इस वीडियो को लाइक आवसे करिएगा सेर आवसे करिएगा